हाँ जी दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। मैं मनीष आप सभी के लिए लेके आ गया हूं आर्मी जनरल साइंस के टॉप 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। उससे पहले मेरे सभी फौजी भाइयों को जय हिंद, जय भारत। और याद रखिएगा, रोज रात 9 बजे हमारी लाइव क्लास होती है, तो रोज रात 9 बजे हमारे साथ जुड़ जाइएगा। आज हम डिस्कस करेंगे जनरल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चन। ये 25 क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले बता दूं, वीडियो को लाइक नहीं करा है जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और साथ में टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए होगी। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व होता है। The most absent element in the human body is, option आपके हैं आयरन, एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन या इनमें से कोई नहीं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है। एलिमेंट की बात हो रही है तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑक्सीजन, इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अगर बताइए धातु की बात करता तो धातु कौन सी सबसे अधिक जो है मानव शरीर में पाई जाती है, कमेंट बॉक्स में राइट आंसर बता दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, मनुष्य के शरीर में जल की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? What is the percentage of water in the human body? Option है 50 प्रतिशत, पचपन प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत या फिर 80 प्रतिशत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी कभी एग्जामिनर पूछ लेता है, नॉर्मल लेवल का क्वेश्चन है। मानव शरीर में जल की मात्रा कितने प्रतिशत होती है? पैंसठ प्रतिशत होती है। वैसे पैंसठ से पचहत्तर या फिर सत्तर प्रतिशत मानते हैं, तो आपको जो है पैंसठ से सत्तर याद रखना है, एवरेज आपका लेके चल सकते हो सत्तर के आसपास। तो ऑप्शन नंबर सी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने है, मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? What is the normal temperature of the human body is, option है अठानवे पॉइंट सिक्स डिग्री फ़ारेनहाइट, सैंतीस डिग्री सेल्सियस, तीन सौ दस केल्विन या फिर ऑल ऑफ this. मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? अठानवे पॉइंट छह डिग्री फ़ारेनहाइट भी होता है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है या फिर छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस भी कह सकते हैं। और केल्विन में कन्वर्ट करें तो 310 केल्विन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट रहेगा। ये सभी जो होते हैं मानव शरीर के सामान्य तापमान होते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, मनुष्य में कितनी स्पाइनल तंत्रिकाएं पाई जाती हैं? Spinal cord total human body में कितनी पाई जाती है? अब ये जोड़ों में पूछी हुई है, ठीक है, कितनी जोड़ी पाई जाती है? How many spinal nervous Spinal nerves are found in humans. Option आपके हैं तीस, इकतीस, तैतीस या फिर चौंतीस। तो कितने जोड़े स्पाइनल कॉर्ड के मानव शरीर में पाई जाती हैं? कितने? इकतीस जोड़े पाई जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, सबसे छोटी जीवित कोशिका कौन सी है? Which is the smallest living cell of human body? Option है ब्रेड कॉल्ड, माइकोप्लाज्मा, वायरस या फिर जीवाणु यानी बैक्टीरिया। मानव शरीर की सबसे छोटी जीवित कोशिका का नाम क्या होता है? माइकोप्लाज्मा होता है। ऑप्शन नंबर बी माइकोप्लाज्मा दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, इंद्रधनुष के बीच का रंग क्या होता है? और इंद्रधनुष से मुझे तक जब तक याद है 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था, ऐसा ही कुछ क्वेश्चन था। इंद्रधनुष के बीच का रंग होता है, what is the colour of the middle of the rainbow? Option है बैंगनी, नीला, हरा या फिर पीला। सिंपल सी ट्रिक आपको याद रखनी है, विवग्योर याद रखना है। क्या? विवग्योर। तो इंद्रधनुष के याद रखने का शॉर्ट ट्रिक आपके पास ये सामने है। स्टार्ट होगा वायलेट यानी बैंगनी से और खत्म होगा आपका रेड पर, और बीच में आपका का आता है जी, जो कि किसको डिनोट करता है? ये ग्रीन को डिनोट करता है, यानी बीच का रंग क्या होता है? ग्रीन होता है। और मेरे ख्याल से पूछा गया था नंबर चार या नंबर पांच पूछा गया था, अब आपको बताना है। वीडियो को लाइक नहीं करा जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, क्वेश्चन है which colour has the longest wavelength? किस वर्ण के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य अधिकतम होता है, यानी किस प्रकाश का तरंग दैर्ध्य जो होता है सबसे अधिक होता है? ऑप्शन है बैंगनी रंग, नीला रंग, हरा रंग या फिर लाल रंग। अब कंफ्यूजन नहीं होना है, सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य जो होता है किस रंग का होता है? लाल रंग का होता है। तो विवग्योर मैंने आपको बताया था, ठीक है, तो विवग्योर बताया था जो सबसे लास्ट में आएगा, जो सबसे लास्ट में आएगा इसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होगा, जो सबसे पहले आएगा उसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होगा, यानी बैंगनी का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, लाल का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। Option number D red colour इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने है, प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है। What is the maximum speed of light? Maximum speed of light होती है किसमें? निर्वात में, पानी में, कांच में या फिर रॉक साल्ट में। What is the maximum speed of light? Vacuum निर्वात में सबसे अधिक प्रकाश की गति होती है, कितनी होती है ये कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निर्वात में प्रकाश की चाल होती है। What is the speed of light in a vacuum? Vacuum में लाइट की स्पीड क्या होती है पूछा गया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कितनी होती है? दो मल्टीप्लाई टेन की पावर आठ, three point five five multiply ten की power eight, two point five five multi ten की पावर एट, थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर एट। तो कितनी होती है? प्रकाश की चाल होती है तीन लाख भी आप लेके चल सकते हो, या फिर थ्री मल्टीप्लाई टेन की पावर एट होती है, यानी ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, मानव नेत्र के रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? How is the image formed on the retina of the human eyes? Option है वास्तविक तथा उल्टा, आवासी तथा उल्टा, वास्तविक तथा सीधा या फिर आवासी तथा सीधा। रेटिना पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? वास्तविक तथा उल्टा होता है या फिर कह सकते हैं वस्तु से छोटा होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। फिर से याद रखिए, वास्तविक होता है, उल्टा होता है और वस्तु से छोटा होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने है, दबाव का एसआई मात्रक होता है। What is the SI unit of pressure? Option है newton metre, newton metre per second square, newton या इनमें से कोई नहीं। अब बहुत सारे कंफ्यूजन होंगे। अब सीधी बात याद रखनी है, दाब के एसआई मात्रक होता है क्या? न्यूटन मीटर होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। एन अपॉन एम स्क्वायर आपका होता है, न्यूटन न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है। इसे जो है, ठीक है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर जो होता है किसके बराबर होता है? एक पास्कल के बराबर भी होता है, ठीक है, किसके बराबर? एक पास्कल के बराबर भी होता है। तो ऑप्शन में आपको जो है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर ना देखे, पास्कल के भी देखने को मिल सकता है। तो प्रेशर की एसआई यूनिट क्या कह सकते हैं? पास्कल भी होती है। तो ऑप्शन नंबर बी कर लीजिएगा और साथ में पास्कल भी याद कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हीटर का तार बना होता है। What is the heater coil made of? किसकी बनी होती है? टंगस्टन की, नाइक्रोम की, एल्यूमिनियम की या फिर तांबा की। हीटर की तार बनी होती है किसकी? नाइक्रोम की बनी होती है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत, माफ कीजिए तेरह से पहले वीडियो को लाइक नहीं करा है, सभी दोस्त जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बल्ब का फिलामेंट किस धातु का बना होता है? The filament of the bulb is made of which element? Option है टंगस्टन, नाइक्रोम, एल्यूमिनियम या फिर कॉपर। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, दोनों क्वेश्चन आपके हर साल पूछे जाते हैं। तो बल्ब का फिलामेंट बना होता है किसका? टंगस्टन का बना होता है। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों राइट रहेगा।
और याद रखिए 25 क्वेश्चन है, मैं तो टारगेट आपके लिए 25 का 25 ही देने वाला हूं। आपके कितने क्वेश्चन सही रहते हैं को जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। फ्यूज तार है यह किस धातु से बना होता है? Fuse wire is made of which element? Option है लेड 50% और टिन 50%, लेड 55%, टिन 45%, लेड पचपन प्रति माफ करिए 75% और टिन आपका 25% या इनमें से कोई नहीं। फ्यूज तार जो होता है किसका बना होता है? लेड और टिन का बना होता है। और लेड और टिन की मात्रा क्या होती है? 75 और 25 होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 15 आपके सामने है, फोटोग्राफी में किस धातु का उपयोग किया जाता है? फोटोग्राफी में किस धातु का उपयोग किया जाता है? ऑप्शन आपके हैं silver nitrate, silver iodide, silver bromide या इनमें से कोई नहीं। What is used in photography? तो फोटोग्राफी में किसका प्रयोग किया जाता है? सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में पिछले साल एक क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 16 है, मानव नेत्र कार्य करता है। How does the human eyes function? अवतल लेंस की तरह लाइक ए कन्वेव लेंस, उत्तल लेंस की तरह लाइक ए कन्वेक्स लेंस, उत्तल दर्पण की तरह लाइक ए कन्वेक्स मिरर या फिर अवतल दर्पण की तरह लाइक ए कन्वेव मिरर। तो मानव नेत्र जो होता है किसकी तरह? उत्तल लेंस की तरह कार्य करता है, लाइक ए कन्वेक्स लेंस की तरह कार्य करता है। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 आपके सामने है, परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? On what principle does the atomic bomb work? Option है nuclear fission, nuclear fusion, nuclear structure या इनमें से कोई नहीं। विखंडन संलयन संरचना या इनमें से कोई नहीं। तो परमाणु बम जो होता है, याद रखिए सिंपल सा याद बताऊंगा, परमाणु जो है इसका विखंडन होगा। परमाणु का विखंडन होता तो नाभिकीय विखंडन किसमें होता है? नाभिकीय विखंडन, विखंडन यानी खिलरेगा, विखंड हो जाएगा, खंड हो जाएगा, ठीक है, ये खिल जाएगा इस तरह से, ठीक है, यहाँ पंप गिरा तो यहाँ खिल जाएगा, विखंड हो जाएगा, ठीक है, विखंड हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये परमाणु बम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा, कभी नहीं भूलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? What on what principle does the hydrogen bomb work? Option है विखंडन, संलयन, संरचना या इनमें से कोई नहीं। अब हाइड्रोजन बम से आपको सीधा याद रखना है, हाइड्रोजन बम जो होता है ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है जिस पर सूर्य कार्य करता है। और सूर्य किस पर कार्य करता है? सूर्य संलयन पर कार्य करता है। नहीं, सूर्य जो है, सूर्य की ऊर्जा जो है विखंड नहीं होती, ठीक है, सूर्य की ऊर्जा जो है विखंड नहीं होती, इसलिए इसलिए जो है आपको याद आ जाएगा क्योंकि परमाणु जो है विखंड हो जाता है, यानी ये अपने टुकड़ों को विखंड कर देता है, यानी अलग कर देता है। सूर्य अपने टुकड़ों को अलग नहीं करता, तो इसमें संलयन होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट रहेगा। बस सिंपल सा बताने के लिए, कभी नहीं भूलेगा अब आपको दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 आपके सामने है, विद्युत धारा मापी जाती है। Electric current is measured in, और इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या होती है जल्दी से आपको बतानी है। इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या होती है, किसके द्वारा मापा जाता है? अमीटर द्वारा, विद्युत मीटर द्वारा, वोल्ट मीटर द्वारा या फिर अल्टीमीटर द्वारा। करंट की यूनिट क्या होती है जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में, और ये किसके द्वारा मापा जाता है? अमीटर द्वारा मापा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने है, परमाणु के नाभिक की खोज किसने करी थी? Who discovered the nuclear of the atom? Nuclear of the atom परमाणु के नाभिक की खोज करी थी चैडविक ने, रदरफोर्ड ने, जे जे थॉम्सन ने या फिर जी मार्कोनी ने। किसने करी थी? रदरफोर्ड द्वारा करी गई थी। किसके द्वारा? रदरफोर्ड द्वारा जो है परमाणु के नाभिक की खोज करी गई थी। ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 आपके सामने है, प्रोटॉन की खोज किसके द्वारा करी गई थी? वाई हम was the proton discovered? Option है जे जे थॉम्सन, चैडविक, रदरफोर्ड या फिर गोल्डस्टीन। अब सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है, प्रोटॉन की खोज किसके द्वारा करी गई थी? प्रोटॉन की खोज करी गई थी गोल्डस्टीन द्वारा। अब कंफ्यूजन नहीं होना है, मैं कंफ्यूजन भी आपका क्लियर कर देता हूं। ऑप्शन नंबर डी कर लीजिएगा। अब कंफ्यूजन रहता है, प्रोटॉन की खोज है गोल्डस्टीन द्वारा करी गई थी और प्रोटीन नाम जो है रदरफोर्ड द्वारा दिया गया था। अब कंफ्यूजन आपको क्या होता है, कभी कभी गोल्डस्टीन ऑप्शन में नहीं देता, रदरफोर्ड देता है और नन ऑफ दिस नहीं देगा। तो याद रखिएगा जब भी आपको गोल्डस्टीन, ठीक है, गोल्डस्टीन ऑप्शन में ना देखने को मिले कि प्रोटीन की खोज किसने करी थी, पूछ ले क्वेश्चन, और गोल्डस्टीन ना देखने को मिले तो रदर, रदरफोर्ड आपको सही करके आना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने है, हाइड्रोजन क्लोराइड का रासायनिक सूत्र होता है। हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला आपको बताना है क्या होता है, H A L, H O L, H C L या फिर H O N O L. तो हाइड्रोक्लोराइड होता क्या है? नमक होता है, ठीक है, जो साधारण नमक हम यूज करते हैं उसका रासायनिक सूत्र हो, रासायनिक नाम होता है, केमिकल नेम होता है, और इसका रासायनिक सूत्र क्या होता है? एच सी एल होता है। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 आपके सामने है, टीवी रिमोट कंट्रोल डैश के सिद्धांत पर कार्य करता है। TV remote control work on the principle of Bluetooth तकनीक, पराध्वनि तरंगे यानी सुपरसोनिक वेव्स, लेजर तकनीक, लेजर टेक्नोलॉजी या फिर अवरक्त तरंगे यानी इंफ्रारेड वेव्स। तो टीवी रिमोट कंट्रोल जो होता है किस पर सिद्धांत करता है? इंफ्रारेड वेव पर कार्य करता है। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने है। डोलामाइट निम्न में से धातुओं में से किस धातु का अयस्क है? Dolomite is an ore of which of the following metal? Sodium, potassium, aluminium या फिर कैल्शियम। अगर आपने मैग्नीशियम पढ़ा है, डोलामाइट किसका अयस्क होता है? मैग्नीशियम का अयस्क होता है, तो आप राइट हैं। डोलामाइट जो होता है मैग्नीशियम का अयस्क होता है और साथ में किसका अयस्क होता है? कैल्शियम का भी अयस्क होता है। तो दोनों सही कर लीजिएगा, दोनों के दोनों आपको सही रहेंगे। कैल्शियम और मैग्नीशियम दोनों का अयस्क होता है डोलामाइट। तो ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट रहेगा। लास्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा रूपांतरण प्रकाश संश्लेषण नामक प्रक्रिया में यूज होता है? Which of the following energy conversion take place in a processing called photosynthesis? Photosynthesis में कौन सी एनर्जी कन्वर्ट होती है? स्थिति ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में, प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में। ध्यान से देखोगे फोटोसिंथेसिस होते होता है। फोटोसिंथेसिस होता किसके कारण है? प्रकाश के कारण होता है, और प्रकाश किसमें कन्वर्ट हो जाता है? रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। Photosynthesis chemical energy from light energy. तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इसका राइट रहेगा। जल्दी से बताइए 25 में कितने क्वेश्चन आपके सही थे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना है। बाकी आपको अपना ख्याल रखना है, अपने घर वालों का ख्याल रखना है। मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।